अस्सलाम वालेकुम, आप सबको मैं welcome करता हूँ हमारे MS Excel course में। और आज कुछ अनाउंसमेंट भी आपको करनी है, कुछ चीज़ बतानी भी है। आप सबको पता है कि ये कोर्स हम फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रहे हैं लर्निंग हब प्लेटफॉर्म की तरफ से, और इसमें आपको सर्टिफिकेशन भी प्रोवाइड की जा रही है। तो इसकी कोई चार्जेस नहीं है। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, वहाँ पे सारे मेंबर्स को असाइनमेंट वगैरह भी मिलती है, हर चीज़ मतलब प्रोवाइड की जाती है। तो आपने इसमें एक्टिव रहना है, इसकी यही रिक्वायरमेंट है इस फ्री कोर्स की कि इसमें अटेंडेंस हमें चाहिए। सो, आप लोग अगर अटेंडेंस नहीं रखेंगे तो आप लोगों को इस कोर्स से रिमूव कर दिया जाएगा, और जो मेंबर्स व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड नहीं होंगे उनको सर्टिफिकेशन नहीं दी जाएगी, ठीक है। सो, हमने एक रूल बनाया है, आपको मैं उस रूल से आगाह कर देता हूँ। हम रेगुलर अब जो भी क्लास आएगी, आज की क्लास में भी अब जो भी क्लास आएगी उसमें हम एक कोड शो करेंगे, ठीक है, और वो कोड होगा आपका अटेंडेंस कोड, और वो कोड रोज़ चेंज होगा और वीडियो के किसी भी मिनट में किसी भी टाइम में वो कोड शो हो सकता है, ठीक है। तो वो कोड जब आप देख लेंगे अटेंडेंस कोड, आपने वो हमें सिर्फ व्हाट्सअप कर देना है, आपका नंबर, आपका नाम, हर चीज़ हमारे पास है, आपने सिर्फ वो कोड लिख के हमें व्हाट्सअप करना है, तो हमें पता लग जाएगा कि आपने आज की क्लास देखी और आपकी अटेंडेंस हम अपने पास लिख लेंगे। जो बच्चा दस दिन में पाँच बार अगर एबसेंट हुआ तो उसको ग्रुप से रिमूव कर दिया जाएगा, और जो भी रिमूव हो गया तो वो अगेन ऐड नहीं होगा, चाहे वो आ, कोई बड़ा इशू ना बता, इशू ही बता दे, मतलब वो ए, वा, वापस ऐड नहीं होगा। पाँच दिन कम से कम उसको प्रेजेंट रहना है दस दिनों में से। तो ये आपको पता होना चाहिए इन चीज़ों का। अगर आप वीकली भी क्लासेस देखते हैं, आप तीन चार दिन फ्री होके उसके बाद क्लासेस देखते हैं, जो भी इशू है आपका, तो आपने मतलब दस दिन से पहले सारी क्लासेस कवर करके उनके साथ सबके कोड हमें मैसेज कर देने हैं। जितनी क्लासेस के कोड आप भेजेंगे हमें अंदाज़ा होगा कि कौन कौन सी क्लास आपने देख ली है। सो आज पाँचवीं क्लास है और पाँचवीं क्लास से ये रूल अप्लाई होता है। आज आपको इस क्लास में कोड शो किया जाएगा, आज से जो अटेंडेंस है वो काउंट होगी, ठीक है। तो जो स्टूडेंट भेजेंगे उनकी अटेंडेंस काउंट होगी। तो चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। मैं आपको अपनी एक, Excel स्क्रीन पे लेके चलता हूँ। देखें आज हम जो पढ़ने वाले हैं, मैंने आपको बताया था sort and filter and find and select. So ये कुछ अहम टॉपिक्स हैं और काफ़ी काम आते हैं हमें Excel में, काफ़ी इन चीज़ों से हमें हेल्प भी मिलती है। सो हम स्टार्ट करते हैं। देखें सबसे पहले हमारे पास तो एक ऑप्शन आ जाता है सॉर्ट एंड फिल्टर। तो यहाँ पर मेरे पास कुछ नाम लिखे हुए हैं। अगर मैं इनमें सॉर्टिंग करना चाहूँ, मतलब मुझे एक बटन चाहिए कि मैं इनमें से कोई नाम हाइड करना चाहूँ तो हाइड कर सकूँ, तो मैं इनको किसी भी ऊपर वाले हेडिंग सेल पे सिलेक्ट करें, इधर आ जाएं और फिल्टर पे क्लिक कर दें। इनको भी देखते हैं, इस फिलहाल आप फिल्टर पे क्लिक कर दें। क्लिक किया तो यहाँ पर एक बटन आ गया। अब आपको जिसका भी नाम हाइड करना है उसके नाम के आगे से टिक हटा के, जैसे कि मैं कहूँ मुझे गुलाम को हाइड करना है, टिक हटा के ओके कर दें। तो देखिए यहाँ से गुलाम हाइड हो गया।
वापस लाना है तो आप इसको वहाँ से टिक भी कर सकते हैं वापस, या फिर इधर से क्लियर कर दें तो ये वापस आ जाएगा। ये बटन ख़त्म करने हैं तो फ़िल्टर से टिक हटा दें, ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, इसमें एक और मसला आता है। आप चलें फ़िल्टर लगा लिया, आपने एक वैल्यू हाइड कर दी गुलाम, पर देखें जो नीचे टोटल लिखा हुआ है, इस सारे अमाउंट्स का जो टोटल निकाला हुआ है वो टोटल चेंज नहीं हो रहा। अगर हम इस वैल्यू को हटा भी रहे हैं, इसको मैंने कहा कि गुलाम की वैल्यू हमें नहीं दिखाओ, गुलाम को काट दो, या हम प्लस करते हैं तो देखें ये फिर भी टोटल यही रहेगा, और अगर हम इसको हाइड करते हैं तो टोटल फिर भी वही रह रहा है। तो हम चाह रहे हैं ऐसा ना हो, ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना जिसको हाइड कर रहे हैं तो उसका टोटल में से भी माइनस हो जाए। तो उसके लिए एक नया formula यूज़ होता है। इसमें क्या यूज़ हुआ है formula, सम, सिंपली प्लस करने के लिए। पर अगर आपको फिल्टर यूज़ करना है और टोटल में चेंजेस चाहिए तो फिर आपको एक और formula यूज़ करना पड़ेगा। मैं आपको सिखाता हूँ। formula होता है एक सब टोटल, सब टोटल, सब टोटल formula खोला, इस अमाउंट को सिलेक्ट किया। अच्छा, अमाउंट सेलेक्ट करने से पहले एक स्टेप कर लेना है। जैसे आप Subtotal formula खोलते हैं ना, देखें आपको एक फंक्शन देता है, एवरेज करना है, काउंट करना है, मतलब ये जो आपने formulas पढ़े हैं ये उनका फंक्शन देता है। तो नाइन नंबर पर सम है, तो आप यहाँ पे नाइन लिखेंगे, नाइन, उसके बाद कोमा। अब आप अपनी सिंपली सम की तरह रेंज सेलेक्ट करके ब्रैकेट बंद कर दें और एंटर कर दें, तो आपका टोटल आ गया। अब आप फिल्टर करके देखें, मैं गुलाम को वापस प्लस करता हूँ तो देखें ये वैल्यू वही आ गई। अगर मैं इससे माइनस करूँगा तीन चार लोगों को तो वो वैल्यू टोटल में से निकल जाएगी। तो ये Subtotal के थ्रू काम होगा, वरना डायरेक्ट सम लगाएंगे तो टोटल माइनस वगैरह नहीं होगा। उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। उसके बाद है कलर सॉर्ट। अब देखें कलर सॉर्टिंग ये करती है, यहाँ पर आपके पास कस्टम सॉर्ट है, इससे आप कलर सॉर्टिंग नहीं हर टाइप की सॉर्टिंग कर सकते हैं। इसमें ऑप्शन मौजूद है, फॉन्ट कलर से भी सॉर्टिंग कर सकते हैं। मैं आपको एक चीज़ पे एग्जांपल दूंगा, आपको समझ में आ जाना चाहिए कि किस तरीके से सॉर्टिंग करनी है। अब मैं फॉर एग्जांपल सेल कलर से सॉर्टिंग करना चाहता हूँ, तो मैं इधर कुछ कलर दे दूंगा कुछ सेल्स को, जैसे कि मैं इसको कहता हूँ येलो, और इसको मैं ब्लू कलर देता हूँ, इसको मैं दे देता हूँ रेड। I know कि ये बहुत बुरा लगता है डिफरेंट डिफरेंट कलर्स, पर मैं आपको चीज़ समझा रहा हूँ, समझाना ज़रूरी है। अब मैं चार नाम को चार नामों को सॉर्ट करना चाहता हूँ, तो हम यहाँ पे कलर सॉर्टिंग में आएंगे, कस्टम सॉर्ट, और इधर आपने सेल कलर सेलेक्ट कर लेना है, सेल वैल्यूज से सेल कलर, तो आपके सामने कलर शो हो जाएगा। अब मैं कहता हूँ देखें जो पहला कलर दिया है वो टॉप पे ही रहेगा। अब जो मैं चाहता हूँ कि अच्छा उसको अगर सॉर्ट करना है ना, तो एक एक्स्ट्रा सेल सेलेक्ट करें, ऊपर वाली एक एक जो हमने हेडिंग दी हुई है उसको भी सिलेक्ट कर लें, तो अब हमारे पास वो येलो कलर भी सॉर्ट हो सकता है।
ये आपका येलो कलर आ गया। अब मैं चाहता हूँ देखें जो हमारा ग्रीन कलर है वो टॉप पे आ जाए, जो जिसमें जिस सेल में ग्रीन कलर है वो सबसे ऊपर आ जाए। फिर एड लेवल करेंगे, मैं कहता हूँ ग्रीन कलर के बाद यहाँ पे सेल कलर सेलेक्ट करें, मैं कहता हूँ ग्रीन कलर के बाद आए रेड कलर, फिर एड लेवल, उसके बाद आए सेल कलर करके येलो, तो उसके बाद येलो आए। इस तरीके से आप जितने भी कलर ऐड करेंगे और जितने भी नाम सॉर्ट करना चाहें कर सकते हैं। मैं इसको ओके करता हूँ तो देखें उस तरीके से सॉर्ट हो गए, ग्रीन कलर ऊपर आ गया नाम। तो ये कलर सॉर्टिंग इसको कहते हैं कि आप कलर्स बता के नामों को आगे पीछे करें। एक हो गया ये। दूसरा देखें हम स्कूल में होते हैं, पहले जब आप की आपकी अटेंडेंस लगती है स्कूल में तो पहले ए वाले नाम आ रहे होते हैं, फिर बी वाले, फिर सी वाले, इस तरीके से नाम आ रहे होते हैं, ठीक है। सो हम चाहते हैं कि इधर हमारे पास जो नाम हैं लिखे हुए हैं, देखें ए वाला नाम नीचे है, आर वाला ऊपर है। ये हमारे पास अगर 500 नाम होते और हमें ये ऐसे करने होते पहले ए वाले फिर बी वाले, तो बहुत मसला होता। तो आपने नामों को जब भी इस ऑर्डर में करना हो, तरतीब में करना हो, तो इसको कहते हैं असेंडिंग ऑर्डर। जो ए से शुरू हो फिर बी फिर सी, इसको असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। इस पे आएँ और ए टू जेड पे क्लिक कर दें तो देखें ये ए वाला नाम ऊपर आ गया। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, अगेन देखिए अली नीचे है, हम ए टू जेड करते हैं, देखें ए वाला फिर जी फिर एच, तो मतलब तरतीब वार नाम हो गए, सही है। अगर हम चाहें नाम जेड से ए तक हो तो फिर जेड टू ए पे क्लिक करें तो जेड से ए तक आएंगे उल्टे। तो इस तरीके से सॉर्ट एंड फिल्टर काम करता है। तो ये सॉर्ट एंड फिल्टर उम्मीद है आपका क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे मूव करते हैं। फाइंड, फाइंड क्या करता है बेसिकली किसी भी यहाँ पर नाम को फाइंड करने के लिए मैं कहूँ मुझे अली को फाइंड करना है, अली लिखा, फाइंड नेक्स्ट बता दिया ये अली है। रिप्लेस में आऊँगा, कहूँगा अली को मिटा के यहाँ पर एक दो यासिर अली, ठीक है। तो रिप्लेस आप इधर से अंदर, अंदर से भी जाके कर सकते हो, ये रिप्लेस लिखा हुआ है, यहाँ इधर से रिप्लेस में आ जाओ, एक ही बात है। रिप्लेस किया तो अली मिट के यासिर अली हो गया। ऐसे आप रिप्लेस ऑल करेंगे तो जहाँ जहाँ पे एक ये नाम लिखा होगा सब जगहों पे ये नाम मिट जाएगा और दूसरा नाम आ जाएगा। तो ये हमें मल्टीपल टाइम जब कोई काम करना हो, मतलब एक नाम पंद्रह जगहों पे लिखा है और उसको चेंज करना हो तो वो इसमें बहुत काम आता है हमें। उसके बाद गो टू है, गो टू को आप यहाँ से Goto Special में जा सकते हैं, अपना रेफरेंस देके किसी पेज पे जा सकते हैं, ये कोई मतलब बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है। सो बहरहाल हम इसको यहाँ पर चलें, इसको हम फिलहाल थोड़ी देर के लिए छोड़ते हैं, रुकें मैं समझाता हूँ आपको। पहले तो हम Goto Special में आते हैं, आप इससे भी देखें स्पेशल में जा सकते हैं, गो टू में से भी स्पेशल पे क्लिक करें, Goto Special खुल जाएगा।
उसके बाद हम Goto Special में भी डायरेक्ट भी आ सकते हैं और ये एक बेहतरीन ऑप्शन है। और Goto Special के कुछ ऑप्शंस भी यहाँ पे शो हो रहे हैं, formulas, comments, conditional formatting, go to special, ये उसके ही हिस्से हैं, ठीक है। आप अगर इसके अंदर जाएं Goto Special में तो देखें formulas, यहाँ पर ये conditional formatting, मतलब वही सेम चीज़ें इधर बाहर भी शो हो रही हैं। अगर बाहर से ही डायरेक्ट करना चाहो तो डायरेक्ट कर सकते हो, पर अगर अंदर से करना चाहो अंदर से भी कर सकते हो। मतलब ये Goto Special का हिस्सा है यहाँ तक, डेटा वैलिडेशन तक। सो बहरहाल अब ये दो दो ऑप्शन एक्स्ट्रा हैं, पहले मैं आपको ये समझा दूं, फिर हम Goto Special में ही चलते हैं। सो यहाँ पर इंसर्ट में आए और शेप्स, यहाँ हम आपको मैं ऑब्जेक्ट पर समझा देता हूँ। चलें, ये मैंने एक शीट बनाई है ऑब्जेक्ट की। देखें आपको कोई भी शेप चाहिए, ऑब्जेक्ट चाहिए, इंसर्ट में आए, शेप्स में आए, ठीक है। इधर से आप अगर स्टार बनाना चाहें, कोई भी चीज़ बनाना चाहें, ये शेप बने हुए हैं, सिर्फ आपने उठाना है कोई भी शेप जो आपको अच्छा लगे वो शेप को ड्रा करना है, बन जाएगा। ये कोई बड़ा इशू नहीं है। जो मैंने शेप बनाए हुए हैं, आप ऑब्जेक्ट इनमें परेशान ना हो, ये भी आपको मैं सिखा दूंगा बाद में, ठीक है। फिलहाल चीज़ों को समझ लें, जो चीज़ मस्ट है उसको समझ लें। तो यहाँ पर अब यहाँ पर देखें आपको पास आपके पास सिलेक्ट ऑब्जेक्ट का ऑप्शन मौजूद है। सिलेक्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करें और अगर आप इन दोनों को इस तरीके से सिलेक्ट करते हो तो दोनों सिलेक्ट हो जाएंगे। आप कहीं भी मूव करके इनको रख सकते हो। अगर आप अकेले मूव करोगे तो एक मूव होगा, या तो फिर कंट्रोल दबा के आपको दूसरे शेप पे सिलेक्ट क्लिक करना पड़ेगा तो ये मूव हो जाएंगे साथ में। अच्छा, ये मैं जिसे कॉपी हो गई, छोड़ दें फिलहाल इसको। अच्छा, एक चीज़ आप कहेंगे इसको हम कंट्रोल दबा के क्लिक क्यों ना कर लें। देखें अगर पंद्रह बीस शेप हो तो फिर एक एक कंट्रोल दबा के क्लिक करना मसला होता है। फिर सिलेक्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करें और एक उनके ऊपर सिलेक्शन करें, दोनों सिलेक्ट हो जाएंगे ईजिली, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये इसलिए यूज़ होता है। अच्छा, एक और चीज़ मैं इनको वापस करता हूँ। इसमें एक और ऑप्शन है सिलेक्शन पेन। सिलेक्शन पेन इसलिए यूज़ होता है, आप किसी क्लिक करते हो तो आप किसी शेप को हाइड कर सकते हो। ये देखें आपके शेप हाइड हो जाएंगे और जब भी आपको ये वापस चाहिए, आप अपना काम करें, जब भी आपको वापस चाहिए तो सिलेक्शन पेन में जाके इनको शो कर दें तो ये शो हो जाएंगे। आप यहाँ से हाइड आल भी कर सकते हैं, शो आल भी कर सकते हैं। तो ये भी हमें इसलिए भी काम आ रहा होता है, कोई मुश्किल ऑप्शन नहीं है। अब उसके बाद हम, हम आते हैं Goto Special की तरफ। तो Goto Special, ये मैंने एक शीट बनाई हुई है। ये शीट आ, कोई भी स्टूडेंट मांगे मत, मैं किसी को नहीं दूंगा। क्यों नहीं दूंगा? क्योंकि मैं चाहता हूँ ये शीट, सारी शीट्स आप खुद बनाएं ताकि आपकी प्रैक्टिस हो। आप लोग वरना प्रैक्टिस नहीं करेंगे। तो सारी शीट्स आप खुद, टेक्स्ट लिखा हुआ है सिंपल, आप खुद लिखें उस पर प्रैक्टिस करें।
अब देखें Goto Special, Goto Special पहले पहले कमेंट्स का ऑप्शन है कि कमेंट्स अब कौन कौन से सेल में कमेंट्स लगे हुए हैं हमें पता चले, तो हम ओके करेंगे। देखें ये तीनों सेल सिलेक्ट हो गए, ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ इनका कलर कोई चेंज करता हूँ ताकि आपको शायद हो सकता है शो ना हो रहा हो तो क्लियर शो हो आपको। आई थिंक अब शो हो जाएगा, ट्राई करते हैं अगेन जी। तो अब देखें ये इनका कलर चेंज हो गया, ठीक है। ये तीन सेल सेलेक्ट हुए हैं, तीनों में बाउंडिंग बॉक्स आया है। कमेंट क्या है, जो मैं इस पर कर्सर लेके जा रहा हूँ ऊपर एक बॉक्स शो हो रहा है Najeeb Ullah नाम से, ठीक है। ये कमेंट कहलाता है। कैसे लगाते हैं ये बहुत दूर का टॉपिक है, हम पढ़ेंगे, फिलहाल छोड़ दें। ये आपका रिव्यू सेक्शन में कमेंट लगाने का सिस्टम होता है, देखें, पर इसको हम बाद में देखेंगे, जब आएंगे तो पढ़ेंगे इसको। फिलहाल आप ये समझ लें कमेंट्स को अगर सिलेक्ट करना हो कौन कौन से सेल में कमेंट्स लगे हुए हैं, तो वो आप यहाँ से जाके कमेंट्स पे क्लिक करके ओके करेंगे तो सिलेक्ट हो जाएगा। कांस्टेंट पे अगर आप क्लिक करते हो तो वो सेल सेलेक्ट होंगे जिनमें formulas नहीं लगे हुए। ओके करें, देखें यहाँ तक पूरा ही ग्रे हो गया, मतलब इधर तक आपकी सिलेक्शन हो चुकी है, इन सब में formula नहीं लगा हुआ, देख लें, और वाकई नहीं लगा हुआ। ऊपर formula बार में देखें तो कोई किसी में भी formula नहीं है। अब इसमें formula है, इसमें formula है, देख लें। हम चाहते हैं अब बताओ कि कौन से सेल में formula लगा हुआ है। formulas पे क्लिक करें, ओके करें, ये सारे सेल सिलेक्ट हो गए, इस, इस और इस सेल को छोड़ के, मतलब इनमें formulas नहीं है क्योंकि ये खाली हैं, बाकी सब में formulas लगे हुए हैं। हम आगे आते हैं, blanks, खाली सेल कहाँ पर हैं, बता रहा ये खाली सेल हैं, तीनों देखें सिलेक्ट हो गए, ये खाली है, ब्लैंक है। उसके बाद करंट रीजन, हम कौन सी टेबल में काम कर रहे हैं, करंट रीजन पे क्लिक करके ओके करेंगे तो ये पूरी रीजन सेलेक्ट होगी, पूरी टेबल सेलेक्ट होगी, इसमें आप काम कर रहे हो, ठीक है। ये इसके लिए होता है। अरे ये मैंने एक शीट बनाई हुई है अरे की। अरे बेसिकली उसको कहते हैं, देखें जैसे ये डेटा मैंने अरेंज किया हुआ है, एक अरे लिख के फिर उसके नीचे एक डेटा अरेंज किया हुआ है। तो अब मुझे सिलेक्ट करना है अपनी अरे को कि अरे की हद कहाँ तक है, तो आप करंट अरे पे क्लिक करके ओके कर दें, ये अरे सिलेक्ट हो जाएगी। ये आप डिजिट्स खुद भी लिख सकते हैं, कोई बड़ा इशू नहीं है, टेबल बनाई हुई है सिंपल सी। बहरहाल आपको ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी प्रैक्टिस जब करेंगे। अब मैं चाहता हूँ ये तीनों जो शेप बने हुए हैं कैसे बने हुए हैं इनको छोड़ दें फिलहाल, बनाना सिखा दूंगा मैं। अब इनको सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे Goto Special में आए आप, इधर आपके पास ऑप्शन है सिलेक्ट ऑब्जेक्ट का, ये ऑब्जेक्ट्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके ओके करें। ये तीनों शेप सिलेक्ट हो गए। आप जहाँ भी मूव करके रखना चाहें तो कर सकते हैं। अब रोड, अब ये शीट में आ जाएं, इस शीट में आपको डिफरेंसेस चेक करना सिखाऊंगा। यहाँ पर देखें 45, 45, 45 ऐसे वैल्यूज़ लगातार जा रही हैं, ठीक है। अब कहाँ कहाँ पे चेंजिंग हुई है इन वैल्यूज़ में, हमें वो देखनी है। सिलेक्ट किया और इसको रो डिफरेंस कहते हैं, तो हम रो डिफरेंस में आएंगे और ये हमने सिलेक्ट किया रो डिफरेंस को।
और ओके कर दिया। देखें तो ये आपका बता रहा है नाइन्टी नाइन्टी नाइन्टी, उसके बाद एटी एट यहाँ पर चेंजिंग है, फिर सेवेंटी एट लगातार आ रहा है तो यहाँ पर थर्टी फोर में चेंजिंग है और सिक्सटी सेवन। तो इस तरीके से चेंजिंग्स नीचे भी हैं, जहाँ भी चेंजिंग होगी वो बता देगा। अब ये डेटा है कॉलम वाइज, अगर कॉलम वाइज हमें चेक करना है तो Goto Special में आ जाएं और कॉलम डिफरेंसेस पे क्लिक कर दें, ओके कर दें, तो ये आपका कॉलम वाइज डेटा है और ये देखें बता रहा है। ठीक है, ये होता है असली मसला। आप इसको ऐसे इजीली चेक कर सकते हैं, वरना आपको खुद बैठ के चेक करना पड़ेगा। तो देखें सिक्सटी फाइव, सिक्सटी फाइव लगातार आ रहा है, थर्टी थ्री, तो इस तरीके से कॉलम डिफरेंसेस चेक होते हैं। हाँ, प्रेसिडेंट डिपेंडेंट्स, इसमें आपको बताता हूँ मैं, formula आपका यहाँ पर लगा हुआ है। देखें इसने इन दो, इसको भी प्लस किया हुआ है, इसको भी प्लस किया हुआ है, इन दोनों वैल्यूज़ को प्लस किया हुआ है। हम चाहते हैं इसने कहाँ कहाँ से वैल्यूज़ उठाई हमें देखना है, तो Goto Special में आए और यहाँ पर प्रेसिडेंट पे क्लिक करके ओके कर दें, तो बता रहा है इन दो जगहों से मैंने वैल्यू उठाई है। और अगर मैं कहूँ कि ये जो वैल्यू है कहाँ कहाँ पे किस फॉर्मूले में यूज़ हुई है, तो मुझे ये चेक करना है, तो Goto Special और डिपेंडेंट्स पे क्लिक करके ओके करें, तो ये बता रहा है इसमें और इसमें यूज़ हुई है। अब आप कहेंगे इसमें क्यों यूज़ हुई है, देखें यहाँ पर भी formula है, इसने भी इसको प्लस किया हुआ है, देख लें। ठीक है, तो मतलब दो जगहों पे ये वैल्यू प्लस हुई है। उसके बाद हमारे पास है लास्ट सेल, मतलब आपकी शीट में लास्ट सेल कौन सा है जिसमें डेटा लिखी हुई है। तो Goto Special में जाएं, लास्ट सेल पे क्लिक करके ओके करें, तो ये आपका आखिरी सेल यही है जो टोटल है, इसके नीचे कोई भी डेटा नहीं है, ये सिलेक्ट हो गया। अब visible सेल ओनली, मैं आपको ये चीज़ समझाता हूँ। कल मैंने आपको कॉलम्स हाइड करना सिखाए थे। अब मैं फॉर एग्जांपल मैं चाहूँ इस कैटेगरी को मुझे हाइड करना है, राइट से क्लिक किया, हाइड कर दिया। अब मैं इसको कॉपी करना चाहता हूँ, कॉपी किया, इधर मैंने पेस्ट कर दिया। अगर पेस्ट किया तो ये जो हाइड कैटेगरी थी वो भी पेस्ट हो गई। देखें, हम चाहते हैं ऐसा ना हो, जो चीज़ शो हो रही है वही कॉपी हो, तो इसको सिलेक्ट करेंगे। अब Goto Special में आएंगे, visible सेल ओनली पे क्लिक करके ओके करेंगे। उसके बाद कंट्रोल सी दबाएं या राइट से क्लिक करके कॉपी कर लें, वो आपकी मर्जी है, आप इधर ऊपर से भी कॉपी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। कॉपी किया, अब यहाँ पर पेस्ट करें तो ये आपका पेस्ट हुआ और जो नाम हमने हाइड किया है वो शो नहीं हुआ। ठीक है, तो इस तरीके से आप हाइड को भी यूज़ कर सकते हैं। आगे आते हैं conditional formatting data validation. अब इसमें conditional formatting जो है यहाँ पर आप देख लें conditional formats, और conditional formatting को मैंने क्लिक किया, जैसे क्लिक करके ओके किया तो ये इसने बताया यहाँ पर conditional formatting लगी हुई है। तो यहाँ पर conditional formatting लगी हुई है और आपको conditional formatting क्या होती है मैंने कल सिखाया था। अब यहाँ पर सीईओ वर्ड को हाईलाइट किया गया है, कैशियर को हाईलाइट किया, हाईलाइट किया गया है और छोटी और बड़ी वैल्यूज़ को भी हाईलाइट किया गया है। तो रूल्स आपको सारे मैंने पढ़ाए थे। तो यहाँ पर वो फॉर्मेटिंग लगी हुई है। अब हमें चेक करना हो कौन कौन से सेल में लगी हुई है, तो आप जाके Goto Special में conditional formatting पे क्लिक करके ओके करें तो दोनों सेल सिलेक्ट हो गए कॉलम्स। उसके बाद डेटा वैलिडेशन कहाँ पे लगी हुई है, क्लिक करें ओके करें, पता रहा यहाँ पर डेटा वैलिडेशन लगी हुई है। अब डेटा वैलिडेशन होती क्या है, देखें ये डेटा बार में आती है, डेटा टैब में, और ये इधर आपको मैं सिखाऊंगा डेटा वैलिडेशन लिखा हुआ है। इसका बेसिकली काम ये होता है, मैं कहता हूँ इस, इस सेल में जो सैलरी है वो ट्वेंटी थाउजेंड से कम भी इंटर ना हो और फोर्टी थाउजेंड से ज़्यादा भी इंटर ना हो, एरर दे दे Excel. तो ये इसलिए यूज़ होती है और आपने अभी तक पढ़ी नहीं है ये चीज़, जब पहुँचेंगे वहाँ पे तो ज़रूर पढ़ेंगे, पर फिलहाल ये सिलेक्ट करना मैंने सिखा दिया कि जहाँ पे लगी हुई होगी तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये था आपका Goto Special और पूरा आपका गो टू पैनल कवर हो गया। उम्मीद है कि आपको ये ईजिली समझ में आ गया होगा, इतना, इतना कोई मुश्किल ऑप्शन नहीं था। अब कल आपकी छुट्टी है, परसों भी छुट्टी है, सैटरडे संडे ऑफ होता है हमारा। मंडे को आपकी क्लास आएगी और आप अटेंडेंस अपनी बना के रखिएगा। कोड आपको बीच में शो हो गया होगा, सो वो कोड आपने हमें व्हाट्सअप करना है ताकि आपकी अटेंडेंस वहाँ हमारे पास नोट कर ली जाए। सो जो स्टूडेंट एबसेंट रहेगा उसको व्हाट्सअप ग्रुप की सर्विसेज नहीं मिल पाएंगी। हम मंडे को इंशाल्लाह पेस्ट स्पेशल को पढ़ेंगे, उसके बाद हम मूव करेंगे इंसर्ट टैब में और कुछ और चीज़ों के साथ। सो उम्मीद है कि आपको क्लास पसंद आई होगी। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं तो आपकी स्क्रीन पे हमारा नंबर शो हो रहा होगा, आप हमें मैसेज कर सकते हैं अपने नाम और शहर के साथ, तो हम आपको ऐड कर देंगे। तो आपका कोई भी सवाल हो, कोई भी चीज़ आपको समझ में ना आई हो, आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह आपसे जल्द मुलाकात होती है। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। तो मुलाकात होती है जल्द, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।